आप सभी को मोहिनी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। वैशाख महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी मोहिनी एकादशी कहलाती है और इस बार एकादशी की तिथि प्रारंभ होगी 18 मई शनिवार की सुबह ग्यारह बजकर चौबीस मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 19 मई रविवार की दोपहर एक बजकर पचास मिनट पर। एकादशी के उपवास से एक दिन पहले दशमी तिथि के नियम प्रारंभ हो जाते हैं। ऐसे में आप 18 मई शनिवार को एकादशी तिथि लगने से पहले पहले तुलसी पत्र तोड़कर रख सकते हैं। और इस बार मोहिनी एकादशी का व्रत रखा जाएगा 19 मई रविवार को। ऐसी मान्यता है कि समुद्र मंथन के समय निकले अमृत कलश को असुरों ने छीन लिया था और इस अमृत का पान करके वे अजर अमर हो जाते और तब देवताओं की रक्षा करने के लिए भगवान विष्णु ने मोहिनी अवतार धारण करके असुरों को मोहित कर दिया और उनके हाथ से अमृत कलश लेकर सभी देवतागणों को अमृत का पान कराया। अब जानिए एकादशी व्रत के दिन रहने वाले मुहूर्तों के बारे में। 19 मई रविवार को सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर अट्ठावन मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर ग्यारह मिनट से चार बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। अमृत काल रात आठ बजकर तैंतीस मिनट से दस बजकर बीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट तक रहेगा और राहु काल दोपहर साढ़े चार से छह बजे तक रहेगा। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 19 मई रविवार की दोपहर एक बजकर इक्यावन मिनट से। इसी के साथ हरिवासर शुरू हो जाएगा और 20 मई सोमवार को दोपहर तीन बजकर उनसठ मिनट पर द्वादशी तिथि समाप्त होगी। मान्यताओं के अनुसार भूले से भी हरिवासर के समय उपवास नहीं खोलना चाहिए, इसलिए रविवार के दिन उपवास रखकर सोमवार के दिन व्रत का पारणा किया जाएगा, यानी एकादशी का उपवास खोला जाएगा। और 20 मई सोमवार को सूर्योदय होगा सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम छह बजकर उनसठ मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर ग्यारह मिनट से चार बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। अमृत काल रात दस बजकर बयालीस मिनट से मध्यरात्रि बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से बारह बजकर उनचास मिनट तक और राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक रहेगा। हरिवासर का समय 19 मई रविवार की शाम सात बजे तक समाप्त होगा, इसलिए आप एकादशी की शाम की पूजा हरिवासर के समय अवश्य करें। हरिवासर के समय की गई पूजा से भगवान श्री हरि अत्यंत प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। मोहिनी एकादशी का व्रत रखने से भक्तों के मोह माया के बंधन कट जाते हैं और भक्त को अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस बार 20 मई सोमवार के दिन एकादशी व्रत का पारण किया जाएगा और पारण मुहूर्त रहेगा सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से आठ बजकर पैंतालीस मिनट के बीच में।
एकादशी के दिन भगवान की कृपा प्राप्त करने के लिए आप भगवान का पूजन अवश्य करें और व्रत की कथा पढ़ें, सुनें। भगवान को इस दिन चंदन का तिलक लगाएं, पीले पुष्प अर्पित करें और पीले रंग की मिठाई अर्पित करें। किसी मनोवांछित कामना की पूर्ति के लिए आज के दिन भगवान कृष्ण की पूजा करके भगवान को पेड़ों का भोग लगाएं और ओम श्री कृष्णाय नमः मंत्र का सच्चे मन से जाप करें। एकादशी के दिन भूलकर भी चावल या चावल से बनी वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन द्वादशी तिथि को चावल का सेवन करने से और दान देने से अपार पुण्य मिलता है। अपने भक्तों की मनोकामना से पहले भगवान श्री हरि तुलसी माता की प्रार्थना सुनते हैं, इसलिए हर एकादशी व्रत में तुलसी माता की पूजा भी अवश्य करनी चाहिए। सभी पापों से मुक्ति पाने और अंत में मोक्ष प्राप्ति के लिए इस दिन गंगा जल का सेवन करना और गंगा जल से स्नान करना शुभ फलदायी रहता है। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।
और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।